रहे हैं। बेटा आज एक बड़ी स्पेशल सी क्लास है। अब आप मैम बोलोगे कि मैम आप क्या पढ़ाएंगे आज, तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Vitamins और उसकी डेफिशिएंसीज। अब बोलोगे बेटा एग्जाम में तो आता नहीं है, तो क्या हुआ यार, हमें जानना है ना। This is a master class और Master क्लास में हम आपको वो इन्फॉर्मेशन देते हैं जो बेटा आपको फ़ायदा होगा, आपको अच्छा होगा किसी भी एग्जाम्स के लिए। You know N T S C वगैरह का आप एग्जाम देते रहते हो या आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी तो होना चाहिए ना। तो आपके लिए मैं एक बड़ा छोटा सा topic लेके आई हूँ आज आप लोगों को बताने के लिए, जो आप अपनी डे टू डे लाइफ में डेफिनेटली समझ सकते हैं। ठीक है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं क्या, आज हम पढ़ेंगे इतने सारे Vitamins। हम मतलब हर किसी को कितनी सारी चीज़ें पसंद होती हैं। अ, मतलब खाने में अगर मैं बात करूँ, लेट्स सपोज किसी को नट्स पसंद है, किसी को फ्रूट्स पसंद है बेटा, किसी को वेजिटेबल्स पसंद है, किसी को मतलब बस फास्ट फूड ही खाना पसंद है, किसी को मीठा पसंद है, किसी को घी बहुत पसंद है खाने में, फ्रूट्स खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, मतलब there are lot of thing that we can eat and drink. Even कोई चिकन खाता है भाई, लड़के जो यू नो बॉडी वॉडी बना रहे हैं उनको कितना मज़ा आता है चिकन इनका अंडे वंडे पेलने वेलने में। तो क्या होता है, और आए दिन यू नो आए दिन आप देखते हो आपको आपके फादर मदर बोलते रहते हैं कि बेटा ये खाओ ये खाओ प्लीज़, नहीं तो तुम वीक हो जाओगे, तुम्हारी हड्डियां कमज़ोर हो जाएंगी। तो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि यू नो ये सारे इतने सारे फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, फूड्स होते हैं जिसमें अबंडेंट अमाउंट ऑफ Vitamins होते हैं, विटामिन एंड मिनरल्स। तो आज मैं आपको वो Vitamins बताने वाली हूँ जो हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उनसे होने वाली डेफिशिएंसीज के बारे में कि अगर आपने वो नहीं खाया तो क्या होगा। तो अगली बार आपकी मदर आपको बोलती हैं कि अच्छी डाइट फॉलो करो, तो प्लीज़ प्लीज़ उन चीज़ों को ध्यान से देखिएगा। चलो तो बेटा Vitamins क्या होते हैं? अब आप ये तो आज से तो नहीं पढ़ रहे हो, ये तो बचपन में आप पढ़ के आए हो कि कितने सारे Vitamins होते हैं। देर आर सर्टन एसेंशियल चीज़ें जो आपकी बॉडी को चाहिए होती हैं। देखो क्या होता है ना, कुछ तो आपकी बॉडी ऑलरेडी बना लेती है, लेकिन कुछ आपको खाना पड़ता है। अब आप चाहे वो टैबलेट से खाओ, चाहे वो अपना खाना बना खाओ, ठीक है। तो मैं उन Vitamins के डिस्कस करूंगी। तो लाइक वी नो कि हमारे पास कितने सारे विटामिन होते हैं। We have vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के विटामिन होते हैं। विटामिन के, आखिर ये क्या है, ये कहाँ से आए हैं, व्हाट आर द सोर्सेज बेटा, कहाँ से ये हमको मिलते हैं और इनकी डेफिशिएंसीज क्या हैं, मतलब अगर हम इनको नहीं खाते हैं तो आपको क्या होता है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो स्टार्ट करें। सबसे पहले बेटा हम पढ़ेंगे विटामिन ए।
अब ये ना सबसे ए कैटेगरी का है, मतलब मान लो भाई इतनी खूबसूरत दुनिया है, अगर आप इसको देख ही नहीं पाओ या आप इसका लुत्फ ही नहीं उठा पाओ तो कितना बुरा लगेगा, लगेगा ना बुरा। बेटा क्या होता है, आपको गॉड गिफ्टेड आईज मिली हैं, you have to take care of your eyes रखना है। अगर आपके पास कैपेबिलिटी है कि आप अपने आसपास की चीज़ें देख रहे हो तो आपको उसका संभाल के रखना है। तो वो कौन संभाल के रखता है? दैट इज विटामिन ए। अच्छा देखो किस किस खाने में वो होता है। अगर मैं ऑयल्स की बात करूँ, फैट्स की बात करूँ, देखो बेटा butter, fats, oil, carrots, you know, um, जब आपकी आँखों को चश्मा लग जाता है तो डॉक्टर बोलता है जरा गाजर वाजर ज़्यादा खाया करो अगर आपका फ्रिक्वेंट चेंज हो रहा है। क्यों होता है? You know because in these carrots बेटा अंजीर होते हैं, एग्स होते हैं, मिल्क होता है, dairy products, milk, you know, eggs, butter, carrots, इन सभी के अंदर ब्रोकली, इन सभी के अंदर अबंडेंट अमाउंट ऑफ क्या होता है? विटामिन ए। बेटा ये बहुत ज़रूरी है। अगर हम अपनी बॉडी के अंदर विटामिन ए बिल्कुल नहीं डालते हैं तो आपको बहुत सारी डेफिशिएंसीज होती हैं। मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, ये आपके लिवर के लिए तो अच्छा होता ही है, बट ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है आपकी आईज़ के लिए। अगर आप इसको टाइम टू टाइम नहीं लेते हो, नहीं लेते हो तो क्या होगा, धीरे धीरे ना आपकी आई साइट बिगड़ने लगेगी। फिर आप बोलोगे भाई मेरे को तो चश्मा लग गया है। <coughs> शुरू शुरू में सबको बड़े मज़े आते हैं, यार मेरे को चश्मा लग गया, बड़ा स्टाइलिश चश्मा पहनूंगा। बट यू नो व्हाट, धीरे धीरे जैसे जैसे आप इसको कंटिन्यू करते रहते हैं ये डेफिशिएंसीज बढ़ती रहती है। आपको पता है आपकी जो आई साइट है पहले तो होगी वीक, बाद में बेटा आपको दिखने नहीं लगेगा। <coughs> सॉरी, <coughs> मुझे किसी विटामिन की कमी नहीं है बाय द वे, चलो कोई बात नहीं। तो देखो धीरे धीरे क्या होगा, आपको दिखेगा नहीं बेटा, रोशनी में भी आपको ऐसा लगेगा। और अगर मैं डार्कनेस की बात करूं, क्या कोई मुझको बता सकता है कि बचपन में हमने एक टर्म पढ़ा था विटामिन ए की डेफिशिएंसी से, उसको क्या बोलते हैं? जल्दी कमेंट्स में बताओ, लेट्स मी सी आपकी जनरल नॉलेज कैसी है। तो देखो बेटा, जब डार्क हो जाता है ना तब हम अपनी आंखों से चीज़ों को ठीक से देख नहीं पाते हैं। धीरे धीरे ऐसा होता है कि हम दिन में भी नहीं देख पाते हैं। तो पहले तो आपकी ब्लरिंग होने लगती है विजन का, धीरे धीरे कंप्लीट लॉस भी होता है। And anybody in the comment section जिसने बताया है yes, and that is night blindness. Vitamin A की डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस हो सकती है बेटा। तो प्लीज़ अगली बार विटामिन ए ज़रूर अपनी बॉडी के अंदर लीजिए, क्योंकि जब हम ओल्ड हो जाते हैं ना उस टाइम पे आप कुछ भी खा लो कुछ नहीं होने वाला, जो चीज़ें अभी खाएंगे वही आगे हेल्पफुल होगा, ठीक है। चलो उसके बाद बढ़ते हैं बेटा हम अगली विटामिन में, विच इज़ विटामिन बी वन। अभी देखो विटामिन बी क्या है, विटामिन बी इतने सारे उसके सप्लीमेंट्स है ना, vitamin B one, vitamin B two, मतलब ट्वेल्व तक जाता है। अब सारे तो देखो बहुत सारा हो जाएगा, मोनोटोनस हो जाएगा, तीन चार मैं आपको बता दूंगी बढ़िया बढ़िया, ठीक है।
तो पहली बात करती हूँ विटामिन बी वन की। अच्छा चलो एक चीज रह गई, क्या कोई मुझको बता सकता है विटामिन ए को का केमिकल नेम क्या है बच्चों? विटामिन ए को हम क्या बोलते हैं? आंसर बताओ मुझे, क्या बोलेंगे? एनीबडी जो बता सकता है इसका केमिकल नेम क्या है? नहीं? चलो कोई बात नहीं बेटा, इसको बोलते हैं रेटिनॉल। विटामिन ए को क्या बोलते हैं? रेटिनॉल बोलते हैं। चलो विटामिन बी वन पे आते हैं। विटामिन बी वन का नाम होता है बेटा थायामीन। अच्छा कंफ्यूज नहीं होना है बेटा, एक होता है thiamine, that is different and this is thiamine, ठीक है, ए आएगा। तो थायामीन होता है किसमें प्रेजेंट? देखो अभी आप जो व्हाइट कलर के बीन्स खाते हो ना, जो बेटा जो भी आप सीड्स खाते हो, आजकल बड़ा फैशन चला हुआ है सीड्स खाने का, pumpkin seeds, chia seeds, sorry chia seeds and your, um, you know sesame seeds, बहुत सारे देर अबंडेंट ऑफ सीड्स बेटा, जिसमें बहुत बहुत सारी अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। And you know what, these are known as super foods. Super foods ऐसे फूड्स होते हैं, अब चाहे वो कोई फ्रूट हो, चाहे बेटा वो कोई सीड्स हो, चाहे बेटा वो कोई वेजिटेबल हो, जिसमें एक या दो नहीं बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स एक साथ होते हैं। वेल विटामिन बी बेटा आपको मिलता है ग्रीन पीस में, you can find it in tomatoes. देखो सनफ्लावर सीड्स बहुत ही अच्छे होते हैं, this is very very iron भी होता है बेटा इसमें, बड़े मज़ेदार सीड्स होते हैं ये, ठीक है। सीरियल्स में तो अगर मैं आपको बोलूँ तो ये सीरियल्स में मिलते हैं, you know wheat and all, इन सब में मिलते हैं। Even in vegetables like carrots, pumpkin, इन सब में बेटा होते हैं। कुओना सीड्स, ये सारे के सारे क्या होते हैं, this is very very nice supplement for your vitamin B one. उसके अलावा इवन मिल्क, यार दूध तो ना मतलब नहीं छोड़ना चाहिए, ये तो बहुत ही अच्छा होता है, मतलब इसमें कितनी सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। अच्छा, now if I talk about, अगर आप धीरे धीरे विटामिन बी वन कम करते हैं और अगर आप नहीं खाते हो तो आपको पता है क्या होगा, एक डिजीज़ होती है बेटा, आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, बेरी बेरी। ये बेरी बेरी में क्या होता है, यू नो एक तरीके की कार्डियोवैस्कुलर डिजीज है। कार्डियोवैस्कुलर का मतलब है बेटा, cardio is related to your heart, this is related to your heart and vascular system. Vascular system मतलब अभी दिल का काम क्या होता है, दिल का काम अब ये मूवी वाला नहीं है, प्यार व्यार में धड़कना, गुस्से में तड़पना, नहीं भाई, दिल का काम ये नहीं है। हार्ट इज समथिंग जो आपकी पूरी बॉडी में ब्लड लेके जाएगा, और किसके थ्रू लेके जाएगा, ये तो वेसल्स के थ्रू लेके जाएगा। तो ये जो पूरा वेसल का यू नो दिस कंडक्शन, जो पूरा आपका ब्लड सारी चीज़ों को पूरी बॉडी में लेके जा रहा है, ये पूरा आपका वैस्कुलर सिस्टम है। तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का मतलब है heart plus your vascular system. अभी इन दोनों में प्रॉब्लम आने लगती है अगर आप विटामिन बी नहीं लेते हो। यू नो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका बीपी हाई होता रहता है, अब हो सकता है वो इस वजह से हो। तो बेसिकली क्या होता है, सडन जैसे बेटा हार्ट रेट काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, इवन लेग्स में स्वेलिंग होती है, आपने देखा होगा जिसका आई दिन घबराहट सी फील होती है और आपके लेग्स में स्वेलिंग हो जाती है बेटा, that means you have vitamin B one deficiency, ठीक है। तो ये बेरी बेरी की चीज़ें होती हैं। और अगर आपको अपना नर्वस सिस्टम अच्छा रखना है, मजबूत रखना है, तो बेटा विटामिन बी वन ज़रूर खाइए, ठीक है। Next we move on to another which is vitamin B two, और इसका नाम होता है राइबोफ्लेविन। ये इतना अच्छा विटामिन है, this is very very essential बेटा। This is good for your eyes, this is good for your skin. Skin आप चाहे ग्लो ले लो स्किन का, या चाहे हेल्दी स्किन ले लो, एज फ्री स्किन ले लो, यू नो कॉलेजन वॉलेजन बढ़ा बड़ी हुई अच्छी बढ़िया सी स्किन ले लो, या बेटा आपका blood, even your blood count, everything, this is all dependent on your riboflavins. You know, um, जब जैसे बोलते हैं ना अनीमिया हो रहा है, बहुत ज़्यादा थकावट हो रही है, या अगर मैं बोलूँ कि, uh, मतलब ज़रा सी लग जाती है तो हमको ऐसे you know red red mark bruises हो जाते हैं, तो आप अनीमिक हो, मतलब को, मु-, कोशिश ये होती है, कोशिश तो क्या ही बोलूँ, मतलब चीज़ें ऐसी होती है कि हो सकता है आप में आयरन की डेफिशिएंसी हो, हो सकता है आप में विटामिन बी टू की डेफिशिएंसी हो, क्योंकि वहाँ पे इन चीज़ों में अच्छे से कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाता। So vitamin B two is very very important for your eyes, for your skin, for your blood. तो अगर हमको विटामिन राइबोफ्लेविन को अच्छे से रखना है तो हमको क्या-क्या खाना है? हमको खाना है spinach, fishes, you know, eggs, butter, cheese, chicken, इन सब में even mushrooms and almonds. Almonds is a very very nice source of you know riboflavins. ये कितना अच्छा होता है। Even your olive oil, you know, milk, eggs, इन सभी के अंदर बेटा विटामिन बी टू आपका बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और यू नो अगर आप इसको बचपन से ही यू नो, अ, जिन बच्चों का देखा है ना हाइट नहीं बढ़ती है जल्दी, मतलब पेरेंट्स तो अच्छे खासे लंबे थे लेकिन ठीक है यार, उन, उन्होंने फिर वो छोटे-छोटे रह गए हैं, स्टंटेड रह गई है ग्रोथ, तो ये भी एक रीज़न होता है। तो ये स्लो होती है ग्रोथ, आपकी बॉडी की जो ग्रोथ हो जाती है बेटा वो स्लो हो जाती है in case of vitamin B two. Even you know your eyes में हमेशा सोरनेस रहती है, सूजी हुई सी रहेंगी, आपको रेडनेस दिखेगी, तो काफ़ी सोरनेस भी रहती है आईज में, sore eyes. So this is about vitamin B two. अब आगे बढ़ते हैं, चलो अब हम पहुंचते हैं विटामिन बी थ्री में। अब ये विटामिन बी थ्री का नाम बता सकता है क्या मुझको? Anybody who can tell me what is the name of vitamin B three? Anybody बेटा? आता तो होगा यार तुम लोगों को, है ना? चलो बहुत बढ़िया। विटामिन बी थ्री को बेटा बोलते हैं नायासिन।
It is again a very very important vitamin. और बेटा ये आपको कहाँ मिलेगा? ये you know, कुछ कुछ ब्रेड्स होती हैं। अब ब्रेड का मतलब ये नहीं है कि मैदा वैदा पेल रहे हैं, मोमोज खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं। No, bread means your multigrain breads, your healthy breads, you know, your wheat, इन सब में बहुत अच्छे से होता है। लेग्यूम्स में होता है बेटा, दालों में होता है, सीरियल्स में होता है, इन सब चीज़ों में यहाँ पे होता है। Kiwi is such a source, good source बेटा। पपाया, यू नो, ये कॉर्नफ्लेक्स रखे हैं यहाँ पे, एप्पल, इनमें भर भर के होता है। तो अगर मैं शॉर्ट में आपको बोलूँ तो it is present in eggs, it is present in nice breads बेटा, ये लेग्यूम्स में होता है, नट्स में होता है, तो इन सब में प्रेजेंट होता है आपका niacin which is vitamin B three. And अगर इसकी डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा हो गई है आपकी बॉडी में तो आपको होता है पेलेग्रा। अब ये पेलेग्रा क्या है? देखो, एक कंडीशन होती है डिमेंशिया। अब डिमेंशिया ऑफ थिंकिंग हो सकती है, मतलब आप भूल रहे हो कुछ कुछ, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, आप चिड़चिड़े हो रहे हो, आपको मज़ा नहीं आ रहा है किसी चीज़ में, आपकी सोचने की शक्ति अच्छी नहीं हो रही है। अच्छा बेटा, ये डायमेंशी डिमेंशिया हो गया आपका। आपको ऐसे कंडीशन हो सकते हैं लाइक your diarrhoea, stomach ache रहता है। तो ये सारी की सारी कंडीशंस आपकी पेलेग्रा के अंडर आती है, which is due to the deficiency of vitamin B three. ठीक है, अगले में पहुँचते हैं। अगला बेटा क्या है? अगला is your vitamin B four. And vitamin B four को क्या बोलते हैं? कोलीन बोलते हैं। क्या बोलेंगे? कोलीन। और ये तो कितने सारे फूड्स में प्रेजेंट है। मतलब अग, अगर मैं अभी तक आपको ये बोलूं यार, लगभग अंडे, सीड, यू नो, दालों वालों, egg, fish, your chicken, milk, cheese, dairy products, इन सब में, इन सब में कितने सारे अच्छे अच्छे होते हैं। These are your super foods. तो आपको ये तो अच्छे से लेना चाहिए, नहीं तो यार बुढ़ापे में फिर यू नो मज़ा नहीं आ रहा है चीज़ों का, चल नहीं पा रहे हैं, दर्द हो रहा है, डेफिशिएंसीज हो रही हैं, दिक्कत हो रही है देखने में, वो सारी चीज़ें होने वाली हैं। ठीक है, तो vitamin B four is very very good in terms of what? ये बेटा आपकी गम्स एंड टंग्स के लिए बहुत अच्छा होता है। It is very important for your dental health. बोलते हैं ना मजबूत दांत होने चाहिए। अब कोलगेट से ब्रश तो करना चाहिए, पेप्सोडेंट से ब्रश तो करना चाहिए, ब्रश तो डेली करना चाहिए, but even if you are brushing your teeth morning और रात में, लेकिन बेटा देखा है ना गम्स से कभी कभी ब्लीडिंग होती है। What is the cause for that? अच्छी चमकती हुई स्माइल तो सबको पसंद है ना। तो क्या होता है, आपके अगर विटामिन बी फोर का लेवल बॉडी में बहुत कम होने लगता है, गम्स आपके स्ट्रांग नहीं रहते, वो वीक हो जाते हैं, टाइम से पहले ही दांत झड़ जाएँगे भाई, फिर हंसना अपने टूटे हुए दांत दिखा के। ठीक है, तो आपके जो गम्स होते हैं वो स्ट्रांग होते हैं, एक हेल्दी टीथ होता है बेटा, आपकी टंग यू नो हेल्दी रहनी चाहिए, तो ये सब बहुत अच्छा होता है। अगर मैं आपको बोलूँ कि विटामिन बी फोर की डेफिशिएंसी चल रही है इस टाइम, तो क्या होता है? There is usually inflammation इन्फ्लेमेशन मतलब सूजी सी रहती है, यू नो रेडनेस हो जाती है, फूली फूली सी हो जाती है, रेडनेस हो जाती है। तो बेटा ये कहाँ होगी? आपकी, आपके टंग में होगी। यू नो कभी कभी ऐसे छाले पड़ जाते हैं ना, दांत में छाले पड़ जाते हैं और पूरा ऐसे साइड साइड में छाले पड़ जाते हैं और वो सोरनेस हो जाती है मार्जिन्स में। इसका मतलब विटामिन बी फोर कम हो रहा है, ठीक है। अब वो किसी और रीज़न से भी हो सकता है, बट येस इसकी वजह से ऐसी चीज़ें होती हैं। तो जो आपके लेटरल मार्जिन्स हैं यानी कि साइड के मार्जिन्स हैं, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाती है। बेटा गम्स में स्वोलन हो जाती हैं, गम्स जो हैं वो स्वोलन हो जाते हैं, सूज जाते हैं, दर्द होता है, पेन होता है, रेड हो जाते हैं। आप ब्रश करोगे तो क्या होगा, आप उसमें से ब्लीडिंग हो सकती है, ठीक है। तो इसके लिए क्या खाना है आपको? ब्रोकली खानी है। I know it is not very good but try. पिस्ता तो भाई सबको पसंद है, ये इनमें होते हैं, वीट में होते हैं, लेग्यूम्स में होते हैं, कॉलीफ्लावर में होते हैं। सो अगर मैं शॉर्ट में आपको बोलूँ तो विटामिन बी फोर किस किस में मिलेगा आपको? बेटा मिलेगा फिशेज में, आपको बेटा मिलेगा सीरियल्स में। ये जो विटामिन बी है ना सारे, ये सीरियल्स में, लेग्यूम्स में भर भर के होते हैं, मतलब इन सब में भर भर के होते हैं। तो ये आपको बहुत अच्छे से खाना चाहिए। मीट, नॉन वेजिटेरियन को देख रहे हो कितने सारे न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं, ठीक है। चलो now let's move on to another which is vitamin C. अब ये तो भाई सबको पता है, मतलब आजकल तो ना ट्रेंड बन गया है विटामिन सी का। अभी क्या है, आ, हमको पता है कि खट्टी खट्टी चीज़ों में होता है, संतरे में होता है, नींबू में होता है, मौसमी में होता है, इन सब में विटामिन सी होता है। बेटा कीवी में विटामिन सी होता है। But do you know this vitamin C is very very good for everything inside the body and very good for outside the body. Outside मतलब अभी देखा है ना, अभी ज़रा अभी कितनी सारी वेबसाइट्स बन गई, नाइका, पर्पल डॉट कॉम, क्या क्या बन गया है यार लड़कियों के लिए। इवन अब तो बॉयज़ लोग भी खरीदने लगे हैं face serum, face creams, even you know your creams, beauty creams. आपने देखा है उसमें क्या लिखा होता है? उसमें लिखा होता है vitamin C. Why that vitamin C? क्योंकि वो आपकी जो ब्लेमिशेस होते हैं उसको लाइट करता है बेटा। It is very very good for your skin. Vitamin C is very good for your skin. And you know what? It is very, very good for your gums and wound. For the gums, बेटा ये गम्स के लिए भी बहुत अच्छा है, अच्छा होता है। तो ना ही इससे ब्यूटीफुल स्किन होती है, क्लियर स्किन होती है, but again it is very good for your gums. मजबूत दांत, इसे खाया, गन्ना चबाया और एकदम मजबूत दांत तोड़ दिया, यू नो दैट इज अखरोट को दांतों से तोड़ दिया। ऐसे मतलब ऐसे बढ़िया विटामिन सी अगर आप लेंगे तो आपके मजबूत गम्स होते हैं। अच्छा, उसके अलावा आपने एक चीज़ पढ़ी होगी बेटा बचपन में, स्कर्वी। तो यू नो व्हाट, अगर हम विटामिन सी अच्छे से नहीं खाते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। सडन आपको ऐसा फील होगा, मतलब अगर बहुत ही कम आपकी बॉडी में विटामिन सी हो गया है तो आपको अचानक से वेट लॉस होने लगेगा। इवन कोई चोट लग रही है ना आपको, किसी भी तरह की वूंड हो रही है, कोई भी वूंड है, वो हील नहीं होती बेटा जल्दी जल्दी भरती नहीं है चोटें, तो उनकी हीलिंग में बहुत टाइम लग जाता है।
तो vitamin C is good for your skin, it is good for your wounds healing. कोई फ्रैक्चर हो जाता है बेटा, अ, देखा है कि मतलब जल, किसी किसी को ऐसा होता है, ब-, मतलब इधर उधर गिरते पड़ते हैं, बहुत जल्दी से उनके मतलब मोच वोच आ जाती है, बहुत ईजिली उनका बेटा हड्डी वड्डी पे छोटा छोटा माइनर माइनर फ्रैक्चर आता है। मतलब आई हैव सीन पीपल जिनके you know multiple time fracture आए हुए हैं यार, बार बार उनको माइनर माइनर फ्रैक्चर्स आ जाते हैं, गिरते रहते हैं, टूट जाते हैं, क्योंकि हड्डियाँ कमज़ोर हैं बेटा, मजबूत नहीं है, ठीक है, देख के तो चल नहीं रहे हैं वो तो बात अलग है बेटा, लेकिन मजबूती कहाँ है, तो वो चीज़ होती है। तो वो जो वुंड की हीलिंग है वो जितनी तेज़ी से हीलिंग होगी, लगती आ रहती है, हर वक्त लगती रहती है, बट विटामिन सी से वो बहुत जल्दी बढ़ता है, यू नो भर जाता है। आपका जो स्किन है, जो स्किन का ग्रोथ है, अब माइटोसिस तो आप पढ़ चुके हैं ना सेल में, थोड़ा नाइन्थ क्लास में आ जाते हैं, माइटोसिस तो आप पढ़ चुके हैं, तो सेल ग्रोथ होता है, सेल डिवीजन बहुत अच्छे से होता है, हीलिंग अच्छे से होती है, यू नो बहुत पेस में सारी चीज़ें चल रही होती हैं। अच्छा, अगर बेटा अनीमिया भी हो जाता है, and anaemia is not good. आपकी बॉडी में अगर बेटा हीमोग्लोबिन में आपके कमी आ रहा है, हीमोग्लोबिन काउंट कम आ रहा है, आयरन की आपको डेफिशिएंसी हो रहा है, तो फिर ऑक्सीजन से बाइंड कैसे करेगा आपका ब्लड? और ऑक्सीजन से अगर ब्लड बाइंड नहीं करेगा, हीमोग्लोबिन आपके रेड ब्लड सेल्स के अंदर होता है और वो बाइंड करता है ऑक्सीजन के साथ। और ब्लड का काम भी यही है कि सारी चीज़ों को हर सेल तक पहुंचाना। तो जो आप ऑक्सीजन इनहेल करते हो वो तो सारी बॉडी में जाएगा। तो अगर बेटा ये चीज़ें आप नहीं लेते हो तो अनीमिक हो जाते हो, it does not you know properly bind with oxygen and पूरी बॉडी में वो अच्छे से ट्रैवल नहीं हो पाता है, ठीक है। तो अनीमिक हो जाते हैं, स्किन में बहुत ज़्यादा रैशेज हो जाते हैं, स्किन में क्या हो जाता है, रैशेस हो जाते हैं, स्लो हीलिंग होती है। सो दिस इज, अगर आपने विटामिन सी अच्छे से नहीं लिया है तो देखो कितनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं बेटा। नोज ब्लीड्स, अब कुछ लोग, कुछ लोगों को ना ये, अम, इसलिए भी हो जाता है कि उनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा हीट हो गई है, but sometimes it is due to the deficiency of vitamin C. Digestive disorders, you know, um, भूख नहीं लग रही है या डाइजेशन ठीक से नहीं हो रहा है, मेटाबॉलिज्म आपका बहुत स्लो है बेटा, तो उस कंडीशन में ये हो सकता है। Immune impairment, you know vitamin C is very very nice for your immunity. Immunity मतलब कि कोई भी डिजीज़ है आ जाओ पेल देंगे यार, मतलब कोई डिजीज़ नहीं होने, अब तो कोरोना भी है ना, ठीक है हो जाओ, होन दो, संभाल लेंगे कोरोना को भी। तो ऐसी आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होनी चाहिए बेटा। ब्रूजिंग, इजी ब्रूजिंग, मैंने आपको बताया था ना, अनीमिया जब तक आपको होगा ना, आपकी बॉडी में इजीली ब्रूज पड़ेंगे, मतलब यहाँ ठुके यहाँ ठुके और easily you know blue blue green green colour का हो जाता है ना, वो बेटा इजीली ब्रूजिंग हो जाती है आपकी बॉडी में। मतलब अनीमिक हो तो ये चीज़ें होगी ही होगी। उसके अलावा बेटा जिंजीवाइटिस, मैंने बताया गम्स में से ब्लीडिंग होने लग जाती है। Slow wound healing, like I told you, wound आपकी जल्दी जल्दी हील नहीं हो रही, अब चाहे वो कोई फ्रैक्चर हो, चाहे वो नॉर्मल इंजरी हो, इन कोई बेटा इंसीजन हो गया है आपको, या आपको कोई ब्रूज हो गया है, या बेटा आपको कोई नॉर्मल यू नो, अ, फ्रैक्चर व्रैक्चर आ गया है। देन ड्राई स्प्लिटिंग हेयर, अब हेयर है भाई, सबको पता है हेयर में कितने स्प्लिटेंट्स हो जाते हैं यार, इसकी वजह से भी होता है। चलो भाई विटामिन सी खाएंगे। Dry skin, your skin is very flaky, you know, um, बोलते हैं ना जब सरों, सर में डैंड्रफ हो जाता है, ज़रा एक बार नींबू लगा रगड़ के देख लो तो कुछ हो सकता है, because most of the time ये काम करता है। क्यों करता है? Because you know your scalp when becomes dry and scaly, तो उस टाइम पे विटामिन सी, लेमन, लेमन में कितना सारा विटामिन सी होता है, तो वो हेल्प करता है, वो उसको नरिश करता है। ठीक है, आगे बढ़े, चलो next is your vitamin D. अभी विटामिन डी क्या है भाई? अब ये तो सबको पता है कि विटामिन डी तो मतलब ठीक है यार, दूध वूध नहीं भी पी रहे ना, थोड़ी देर धूप में घूमा विटामिन डी मिल गया है। अभी मतलब कोरोना में यू नो जब लॉकडाउन हो गया था तो सभी लोग अंदर रहते हैं, अब बाहर तो किसी ने घूमा नहीं, तो डॉक्टर्स ने एक चीज़ बोली थी, भाई अब लोगों को विटामिन डी डेफिशिएंसी होने वाली है, होने वाली है ना, क्योंकि आप पूरे टाइम अंदर थे घर पे, आप धूप में निकले ही नहीं। तो बेटा आपको कैसे कैसे फ्रूट्स खाने चाहिए? आपको खाने चाहिए milk, dairy products, mushrooms, eggs, peas, fishes, you know, इन सब के अंदर बटर, इन सब के अंदर बेटा भर भर के प्रेजेंट होता है क्या? Vitamin D. तो एनिमल फैट्स में, उसके अलावा बेटा डेयरी प्रोडक्ट्स में, मिल्क में, देन घी, butter, you know all dairy product, सबके अंदर होता है vitamin D. And vitamin D is very very good for your bones, for your teeth बेटा। उसके अलावा, अ, बहुत अच्छा होता है, मतलब हड्डियाँ मजबूत होना बहुत ज़रूरी है यार, मतलब बहुत ही, ठीक है। तो विटामिन डी में बेटा आपके बोन स्ट्रॉन्ग होते हैं, इवन यू नो आपकी फॉर्मेशन, अ, स्ट्रॉन्ग रहती है बोन्स की, तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अगर आपको इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है ना, तो बेटा एक बीमारी है जिसको बोलते हैं रिकेट्स। रिकेट्स हो जाता है, और रिकेट्स में यही होता है कि बेसिकली जो आपकी बोन्स है ना वो बहुत सॉफ्ट हो जाती है, वो बहुत इजीली यू नो, अ, बेंड हो जाती है, मतलब वही वाली बात है, ज़रा सा भी गिरे, हल्का सा यूं गए, टूटा, your bones becomes too soft. तो विटामिन डी में आपकी बोन्स बेंड हो जाएगी, आपकी बोन्स सॉफ्ट हो जाती है, रिकेट्स हो जाता है। तो vitamin D is very very again important vitamin.
ठीक है। अच्छा, तो देखो यहाँ पे क्या क्या हो रहा है इसके साथ बेटा, इसके मूड चेंजेस हो रहे हैं। ऐसा होता है ना कभी कभी बात करने का मन नहीं है, मेरे से बात मत करो मुझे गुस्सा आ रहा है, या बहुत जल्दी मूड स्विंग्स होते हैं। कभी तो मन करता है खेल ले, घूम ले, घूम ले, कभी मन करता है बस इरिटेट हो रहे हैं, ना पढ़ने में मन लग रहा है, ना किसी की बात सुननी है। बोन लॉस ऑब्वियसली बेटा, ऑस्टियोपोरोसिस, आपके जो बोन सेल्स होते हैं ना, bone is a tissue, right, bone is a tissue, तो वो धीरे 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 डैमेज हो रहे हैं, वो खत्म हो रहे हैं, तो बोन लॉस हो रहा है बेटा। मसल क्रैम्प्स होते हैं। अच्छा, यू नो व्हाट, जो लोग जिम करते हैं बेटा उनका मसल बनता है, तो वो लोग एक्सरसाइज करते हैं, they take steroid, they eat eggs, they eat milk पीते हैं ताकि वो अच्छे से अपने आप को मजबूत रखें। उस टाइम पे उनकी बॉडी में कितना सारे न्यूट्रिएंट यूज हो रहे होते हैं, बट यू नो व्हाट, जब भी इस टाइम पे वो कोई ऐसी एक्सरसाइज करते हैं उनको बहुत सारे मसल क्रैम्प्स आते हैं। यू नो मसल क्रैम्प्स क्यों आते हैं? क्योंकि ऐसी ऐसी डेफिशिएंसीज आ जाती हैं उनके अंदर, क्योंकि बॉडी तो सारा यूज़ कर रही है, उनको अब रिक्वायरमेंट उनकी ज़्यादा है, आप ज़्यादा वर्क कर रहे हो तो बेटा आपको उस टाइम पे ज़्यादा चीज़ें चाहिए होती हैं। बहुत ईजिली मसल क्रैम्प्स आते हैं। मसल क्रैम्प का मतलब क्या होता है, कभी कभी देखा है बहुत तेज़ नस चढ़ जाती है, मतलब बहुत तेज़ दर्द होता है पैरों में, हाथों में, हर जगह, इवन यू नो जॉ लाइन में, तो दोज आर क्रैम्प्स. या फिर एकदम से लग गए तो मतलब कहीं पे गिर गए तो क्रैम्प्स आ जाते हैं, पेन होने लग जाता है योर काफ्स एरिया, या हम बहुत ज़्यादा भाग रहे हैं, यू नो हम भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं और हमें काफ्स में पेन होने लगता है, इवन थोड़ा सा चलने में भी काफ्स में हमें पेन होने लगता है, तो वो बेटा होता है आपका मसल क्रैम्प। मसल में क्रैम्प्स आते हैं तो विटामिन डी ज़रूर लीजिए, ठीक है। फटीग, थकावट रहती है, and obviously bone and joint. बेटा it is very very important आप अपना एंडोस्केलेटन स्ट्रांग रखें। तो हमारे एंडोस्केलेटन में बोन भी है, कार्टिलेज भी है। अब भाई रीढ़ की हड्डी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका पॉस्चर स्ट्रेट होना चाहिए। अब आप बेंड बेंड, यू नो क्या होता है, लोग बेंड बेंड रहते हैं, उनका पॉस्चर डाउन हो जाता है, उनको दर्द होता है। तो या कुछ लोगों को आपने देखा है बहुत ईजिली लोअर बैक में पेन होता है, दैट इज ड्यू टू आपको विटामिन डी का डेफिशिएंसी है। तो it is very very important for your health, ठीक है। Now next we move on to vitamin E. Now vitamin E is again very very important, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। देखो ये जो विटामिन ई होता है ना, ये आपकी स्किन के लिए, ये बेटा आपकी गोनाड्स के लिए, gonads it's what, testis and ovary, मतलब जो सेक्स ग्लैंड्स होते हैं। टेस्टिस में से मेल, मेल में टेस्टिस होते हैं, पेयर ऑफ टेस्टिस जिसको टेस्टोस्टेरोन बनाता है, जो बेटा स्पर्म बनाएगा। Similarly in case of females we have ovaries, और ओवरीज एग बनाएगा। तो इसी की वजह से तो बेटा रिप्रोडक्शन के लायक होते हैं, हम रिप्रोड्यूस कर पाते हैं, क्योंकि यहीं से हमारे हार्मोन्स रिलीज होंगे बेटा, यहीं से हम जर्म सेल्स गैमीट्स बनाते हैं।
तभी तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पॉसिबल है। तो जिन लोगों को विटामिन ई पूरी तरीके से नहीं मिलता है बेटा, बहुत ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम होती है कि वो उनमें स्टरिलिटी की प्रॉब्लम आती है। You know what is sterile? इधर they are not able to make the gametes, वो गैमीट नहीं बना पा रहे, उनकी बॉडी में प्रॉपर हार्मोन नहीं बन रहा, प्रॉपर टेस्टोस्टेरोन नहीं बन रहा, प्रॉपर ईस्ट्रोजन नहीं बन रहा, प्रोजेस्टेरोन नहीं बन रहा बेटा, जिसकी वजह से जो आपकी, अम, आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है ना वो अच्छे से डेवलप नहीं होते हैं। तो vitamin E is very very important ताकि आप फर्टाइल रहो, तो फर्टाइल रखने में ये हेल्प करता है। उसके अलावा बेटा vitamin E is very good for your skin, collagen को बढ़ाता है ये। बोलते हैं ना साइंस ऑफ एजिंग आ रहे हैं, उसमें भर भर के विटामिन ई है। तो क्या होता है, वो आपके जो रिंकल्स आते हैं, डिहाइड्रेशन हो जाती है, तो विटामिन ई उसको सूद करता है। इट एड्स कोलेजन, वो ब्लड, वो आपकी स्किन में वो इलास्टिसिटी वापस लेके आता है, उसको ड्राई होने से बचाता है, रिंकल्स को कम करता है, साइंस ऑफ एजिंग को कम करता है एंड फर्टिलिटी इंक्रीज करता है। तो ये होता है विटामिन ई, ठीक है। तो विटामिन ई आपको कहाँ मिलेगा बेटा? ये भर भर के होता है वेजिटेबल्स में, इट इज इन फ्रूट्स, ठीक है, ये मिल्क में होता है, एग के योक में होता है विटामिन ई, तो it is very important. Now देखो यहाँ पे क्या क्या लिखा है मैंने, सिम्टम्स क्या है। Can you see this cancer? Can you see this cancer बेटा? यस यस, कैंसर एक बहुत ही अजीब बीमारी है। अभी देखो क्या होता है, हमारी बॉडी में ना सेल्स होते हैं और सेल डिवाइड होते रहते हैं, सेल मरते रहते हैं बेटा, न्यू न्यू सेल बनते रहते हैं, पुराने सेल मरते रहते हैं। अभी ऐसा होता है कि सेल की ना डेथ नहीं हो रही, जिसको हम एपोप्टोसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? एपोप्टोसिस। जब हमारी सेल की डेथ नहीं हो रही लेकिन सेल डिवाइड तो हो रहे हैं और डिवाइड अंधाधुन हो रहे हैं, मतलब इरेगुलर मैनर में हो रहे हैं। लेट्स सपोज ये जगह है और इसको सेल भरना है, ऐसे ऐसे भरना है। अब मान लो यहाँ पे जगह ही नहीं है, सेल आए जा रहे हैं, आए जा रहे हैं, आए जा रहे हैं, तो बेटा वो ट्यूमर बना देता है वहाँ पे। और अगर वो ट्यूमर वहीं रहने वाला है तब तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर वो ट्यूमर फैलने वाला है तो उसको हम कैंसर बोलते हैं। और विटामिन ई की डेफिशिएंसी से ऐसा होता है, ठीक है। उसके अलावा बेटा देखो ब्लाइंड अच्छा होता है, hair loss, yes you know hair loss होता है कितना ज़्यादा, vitamin E is very nice for hair. Anaemia बेटा अगेन ब्लड को इंक्रीज करने में, आपका हीमोग्लोबिन आयरन को इंक्रीज करने में बेटा हेल्प करता है, मतलब अनीमिक नहीं होते हो। स्किन जैसे मैंने बताया it is very beautiful skin आपकी होती है विटामिन ए के इंटेक से। लेग्स क्रैम्प होती है, इम्यून इम्पेयरमेंट, तो ये सारी चीज़ें, मसल वीकनेस आपकी विटामिन ई की वजह से हो सकती है। तो आपको विटामिन ई भी बहुत बहुत अच्छे से लेना है, ठीक है। अब हमारा एक और रह गया विच इज विटामिन के।
विटामिन ए के को हम बोलते हैं मेनाडियन। और बेटा ये कहाँ कहाँ होता है? ये होता है स्पिनच। पपॉय कितना पालक खाता था पता लगा? पालक खाते ही उसके ऐसे बढ़ क्यों जाते थे और फिर वो लड़ने लग चले जाता था। ब्रूटो होता था आई गेस, प्लूटो है ना, ओलिवी, ओलिविया को बचाने, आई डोंट रिमेंबर, बचपन में देखा था। बट पॉपॉय कितना पालक खाता था, तो उसमें देखा है मतलब स्पिनच में कितने सारे विटामिन के, विटामिन ई, विटामिन, कितने सारे Vitamins होते हैं स्पिनच के अंदर। तो ये बहुत होता है बेटा। कॉलीफ्लावर, टोमेटोज में होता है। तो vitamin K is again very very important. This is very important if you want to improve your blood. अगर ब्लड क्लॉटिंग नहीं होगी तो बेटा खून निकलता जाएगा, ब्लड लॉस हो जाएगा। ऐसा होता है ना रोड एक्सीडेंट्स में लोग किस लिए मरते हैं? रोड एक्सीडेंट में ऐसे थोड़ी मरे हैं कि मतलब मैक्सिमम में ऐसा होता है कि कोई चोट लग गई आपको और वहाँ से हेमोरेज हो गया, बहुत अंधाधुंध ब्लीडिंग हुई कि ब्लड लॉस हो गया। ब्लड का काम था हर सेल में ऑक्सीजन पहुंचाना, नहीं पहुँच पाई, अल्टीमेटली द पर्सन डाइज। ठीक है, तो blood clotting is very very important. और बेटा विटामिन की के उसमें हेल्प करता है, तो हेमोरेज, एक्सेस ऑफ ब्लीडिंग से ये बचाता है, एक्सेस ऑफ ब्लीडिंग को ये रोकता है। और बेटा विटामिन के अगर हम नहीं लेते हैं ठीक से तो हमको हेमोरेज की कंडीशन हो सकती है। कोई अगर चोट ऐसे लगी तो बेटा ब्लड क्लॉट नहीं होगा, this can lead to death also. ठीक है, तो this was the class for vitamins. अगर ऐसे ही आपको इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्लासेस चाहिए तो आप कमेंट्स में लेके आइए, जो भी जिसके बारे में भी आप जानना चाहते हैं हम उसको पढ़ेंगे। ठीक है, बाय बाय, मिलते हैं अगली क्लास में। Stay safe and stay healthy.